दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी मज़ेदार, जायकेदार, बहुत ही स्वादिष्ट चटनी के बारे में बताऊँगी, जो ना केवल आपके मुँह का, आपके भोजन का जायका बढ़ा देगी, बल्कि आपको ढेर सारे स्वास्थ्य लाभ भी देगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। तो चलिए बताते हैं आपको उस चटनी के बारे में। दोस्तों, जो ये चटनी है, ना केवल आपके थायराइड को रोकेगी, बल्कि diabetes और मोटापे को भी कंट्रोल में रखेगी। यहाँ तक कि आपके शरीर को गर्मी भी देगी। आपकी आँखों की रोशनी काफ़ी अच्छी होगी अगर आप इस चटनी को चाटेंगे। आपके पेट संबंधी कोई भी परेशानी को ये दूर कर देगी। दोस्तों, इस चटनी के सेवन से शरीर में खून की कमी दूर होगी, एनीमिया और शरीर की कमजोरी से आपको बचाएगी। इससे आपका लीवर, हार्ट सब अच्छा होगा और शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल भी ये बढ़ने नहीं देगी। ये चटनी आपको डायरिया और कई प्रकार के संक्रमणों से भी बचाएगी। तो चलिए बताते हैं आज की मज़ेदार, जायकेदार, बहुत ही स्वादिष्ट चटनी के बारे में। दोस्तों, ये चटनी बनेगी अमरूद से। अब आप कहेंगे अमरूद से भी कभी चटनी बनती है? तो नहीं दोस्तों, बनती है चटनी और ये चटनी आपकी हेल्थ को काफ़ी अच्छा बना के रखेगी। तो चलिए बनाते हैं चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो अमरूद। इस तरह से कच्चे से आपके अमरूद होने चाहिए, ज़्यादा पके हुए नहीं होने चाहिए, ना ही ज़्यादा कच्चे हों ना ही ज़्यादा पके हुए हों। तो इस तरीके से आपने आगे और पीछे इनका ये इस तरह से हटा लेना है और साफ़ सुथरे आपने अमरूद लेने हैं। आपके अमरूदों में बीज बिल्कुल कम होने चाहिए और अगर आपके अमरूदों में बीज ज़्यादा हैं तो आपने क्या काम करना है, इसको इस तरह से काट कर, जैसे मैं काट रही हूँ, इसके जो बीज वाला पार्ट है वो हटा दीजिए। आपने सारे अमरूदों को, यानी जितने भी आप अमरूद की चटनी बनाना चाहते हैं, तो इस तरीके से आपने काट लेना है और इनके सारे बीज आपने अलग कर लेना है। बीज अलग करने के बाद आपने इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेने हैं, जैसे मैं कर रही हूँ, बस आपने ऐसे ही कर लेने हैं, क्योंकि हम इसको मिक्सी में बनाएंगे तो बड़े पीसेस होंगे, मिक्सी को ख़राब कर सकते हैं, इसलिए आपने इसके छोटे-छोटे पीस कर लेने हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आप वाइट बीजों वाले अमरूद ले रहे हो तब आप ले सकते हैं, मैं यहाँ पर लाल बीजों वाले अमरूद ले रही हूँ। तो इस तरीके से आपने डालना है इसको मिक्सी जार में। मिक्सी जार में डालकर दोस्तों आपने इसमें वो चीज़ें डालनी हैं जो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी बढ़िया है। ये है दोस्तों अदरक। अदरक आपने एक दो इंच ले लेना है और इसके भी छोटे-छोटे पीस करके इसी में डाल देना है। और ये है दोस्तों लहसुन की पाँच से छः कलियाँ, इसको भी आपने लेना है। दोस्तों जो लहसुन होती है हमारी हेल्थ को काफ़ी बढ़िया करके रखती है। सर्दियों में आपने इसका ज़रूर सेवन करना है क्योंकि ये थायराइड को कंट्रोल में करके रखती है, diabetes को कंट्रोल में करती है और हार्ट के पेशेंट्स के लिए भी काफ़ी बढ़िया होते हैं। तो इस तरह से आपने ये सारी चीज़ें डाल लेनी है इसमें ऊपर से डालेंगे इसको जायकेदार बनाने के लिए एक चम्मच धनिया पाउडर, दो चुटकी हींग और ये मैंने लिया है जीरा एक चम्मच। इसको आपने रोस्ट करके लेना है। रोस्ट करके ही आपने इसको लेना है, विदाउट रोस्ट किए ना लें। तो इस तरीके से एक चम्मच मैंने जीरा लिया है, इसको भी हम डाल देते हैं। इससे क्या होगा, आपकी हेल्थ के लिए बढ़िया रहेगा, दूसरा इससे स्वाद भी आएगा। एक चम्मच इसमें गरम मसाला डाल लेते हैं और एक से डेढ़ चम्मच इसमें नमक डालते हैं। अपने टेस्ट के अनुसार आप नमक ले लीजिए। एक चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं और दो से तीन यहाँ पर हरी मिर्च ले रही हूँ, इस तरह से तोड़कर डाल लीजिए। और ये है दोस्तों नींबू का रस। एक नींबू का रस मैंने लिया है। नींबू के आपने बीज नहीं लेने हैं, सिर्फ रस लेना है। इस तरह से आपने ये सारी चीज़ें डाल लेनी है और इसमें डालेंगे इसको और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए ये मैंने एक मुट्ठी पुदीना लिया है। पुदीने को भी आप इस तरह से काट कर डाल सकते हैं। इसके डंठल वगैरह ना लें, पत्ते पत्ते आप ले लीजिए नरम से, उसको काट कर आपने डालना है। ये डाल दिए हैं। अब अगली चीज़ आपने लेनी है, ये है हरा धनिया। ये दो मुट्ठी हैं, इसको भी आपने इस तरह से काट कर डालना है, यानी छोटे छोटे पीसीज में करके इसको डाल लेना है ताकि हमारी चटनी जो है वो स्मूथ बने और बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर रेडी होगी, जो कि हमारी हेल्थ को काफ़ी बढ़िया रखेगी। हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया चटनी है। थायराइड जिन लोगों को है वो ज़रूर इसका सेवन करें, जिन लोगों को diabetes है या दिल की बीमारी है या फिर मोटापा कंट्रोल करना चाहते हैं तो इस चटनी को ज़रूर खाएँ। हर रोज़ बस आपने एक या दो चम्मच खाना है। रोटी सब्जी के साथ खा सकते हैं आप या फिर ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगी। तो इस तरह से आपने ये सारी चीज़ें लेनी है। अब दोस्तों उस चीज़ के बारे में आपको बताते हैं जो आपकी चटनी को बिल्कुल भी फीका नहीं होने देगी। आपकी चटनी का कलर वैसे के वैसे ही रहेगा, यानी बिल्कुल ग्रीन। तो इसमें डाल लेते हैं, ये है आइस क्यूब। देखिए इस तरह से मैंने डाल ली है। थोड़ी सी आपने आइस क्यूब डाल लेनी है। इसको डालकर क्या होगा, आपकी चटनी का रंग नहीं पलटेगा, बिल्कुल हरा हरा रहेगा। और इस तरह से इसको कर लेते हैं ग्राइंड। ये मैंने ग्राइंड कर लिया है। देखिए दोस्तों बिल्कुल स्मूथ सी हमारी चटनी बनी है। और इसमें डाल लेते हैं इसका जायका बढ़ाने के लिए, ये है एक चम्मच टोमेटो सॉस। यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास टमाटर हो तो वो भी एक काट कर डाल सकते हैं, वो पहले ही आप डाल दीजिए। तो इस तरीके से मैंने सॉस लिया है और इसमें डालेंगे दोस्तों आधा छोटा चम्मच चीनी। इससे क्या होगा, आपकी चटनी में बैलेंस बराबर रहेगा। तो इस तरीके से आपने ये सारी चीज़ें लेनी है। यहाँ पर दोस्तों अगर आपकी चटनी में नमक कम लगे, यानी आप नमक चाख कर देख सकते हैं, अगर आपको कम नमक लगे तो थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको मिलाना है और एक बार और मिक्सी में चला दें इसको। बहुत ही बढ़िया टेस्टी चटनी बनकर रेडी है। दोस्तों इस चटनी को आप रोज़ खा सकते हैं, दो टाइम खा सकते हैं, सुबह और शाम। बहुत ही बढ़िया लगने वाली है और हेल्थ के लिए काफ़ी बढ़िया है। बहुत ही असर करेगा आपकी हेल्थ पर, आपकी हेल्थ को सुधारने के लिए बहुत ही बढ़िया चटनी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप चटनी बनाकर रखें घर में और इसका इंजॉय करें। आप दोस्तों हेल्थ को भी सुधार सकते हैं और रोटी का भी मज़ा दुगना हो जाएगा इस चटनी को खाकर। और दोस्तों इस चटनी को आप पंद्रह दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। बस आपने फ्रिज में रखना है, बहुत ही बढ़िया रहेगी। आप एक बार बनाएं और पंद्रह दिन इसका सेवन करें। तो दोस्तों कब बना रहे हैं आप इस तरह की चटनी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।